नमस्कार दोस्त, मेरे इस चानल में आपका स्वागत है आपने इच पत्थर के मकान तो देखे ही होंगे और लखडी के भी कश्मीर जैसे शहर में दिखी जाएंगे पर क्या आपने कभी ऐसे घर की कलपना की है जो प्लास्टिक की खाली बोतलों से बना हो आपको शायद ये मज़ा कर लग सकता है लेकिन पनामा नाम के एक देश में जल्द ही ऐसा होने वाला है यहाँ एक ऐसे गाउं का निर्माण हो रहा है जिसमें सभी घर प्लास्टिक की बोतलों से बने होंगे वो प्लास्टिक की बोतले जिने हम कबार समझ कर फैंक दिया करते है वे वातावरण के लिए काफी हानिका रख होती है उनको रीसा है कल कर दोबारा इस्तमाल करना भी काफी मुश्किल होता है और जलाने से भी वायू प्रदूशन फैलता है इन सब कारणों से वाकिफ एक व्यक्ती ने वातावरण को बचाने और पुरानी बोतलों को दोबारा इस्तमाल में लाने के लिए यह नया उपाई खोज लिया है पनमा में 83 करक शेत्र में प्लास्टिक बोतलगाओं के नाम से बनाया जा रहा है यह प्रोजेक्ट जल्द ही पूरा होने वाला है हर घर यहां 14,000 बोतलों पर खड़ा होगा और कुल 120 घर बनाने कर निर्ने लिया गया है यही नहीं बल्की सामुदाय केंद्र पोवलिन और गार्डन भी बनाया जा रहा है इस गाउं में आश्चरिय की बात तो यह है कि इन घरों में आपको ऐसी लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी गर्मी के दिनों में आम घरों के तापमान के मकाबले प्लास्टिक बोतलों से वने घरों का तापमान काफी कम है निर्मादाओं का दावा है कि मजबूनिती के मामले में haya कोई समझोता नहीं किया जा रहा अगर वाकई इतनी सारी खुपियां हैं प्लास्टिक बोटलों से वने घरों की तो इन्हें इंडिया में भी बनाया जासकता है हमारे यहा जितनी प्लास्टिक बोटले रोट पर पाई जाती है अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए समय देने के लिए धन्यवाद